नक्षत्र 27 मीडिया की अद्भुत प्रस्तुति ज्योतिष दिशा सत्य की राह।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं ज्योतिष दिशा सत्य की राह। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi. और एक खास समय पर खास तरह से खास जानकारी के लिए आपका ये दोस्त जब आता है तो आपको खास लाभ देके ही जाता है। जी हाँ, कार्यक्रम ही और हमारा आपका रिश्ता ही कुछ ऐसा है। सप्ताह का अंत है, रविवार का दिन, सूर्य का दिन। पंचांग क्या कहता है? भाद्रपद माह कृष्ण पक्ष तृतीया तिथि है। सुबह दस बजकर नौ मिनट तक चंद्रमा कुंभ राशि में और उसके बाद मीन राशि में प्रवेश। नक्षत्र पूर्वा भाद्रपद और योग रहेगा सुकर्मा। तद अनुसार दिनांक 18 अगस्त दिन रविवार। रविवार को राहु काल एक अशुभ समय, उसे नोट करना अनिवार्य है। सुबह, माफ कीजिएगा, शाम 4:30 से 6 बजे तक। और गुलिक काल भी नोट करना अनिवार्य है क्योंकि ये अच्छा वाला समय होता है, बेहतरीन होता है, दोपहर 3 बजे से चार बजकर तीस मिनट तक। अब राशियों की चर्चा करेंगे। मेष से मीन तक आज का पूरा दिन कैसा बीतेगा और आज के दिन को बेहतर करने के लिए क्या करना होगा। चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। मेष वालों के लिए समय बहुत अनुकूल रहेगा, किसी तरह की बड़ी दिक्कत नहीं आएगी। शिक्षा में आनंद आएगा, पढ़ाई पूर्णता की तरफ है। बिजनेस बहुत उम्दा चलेगा, बिजनेस में आ रहा बाधा सब समाप्त हो जाएगा। कुछ विशेष लाभ के भी संकेत मिल रहे हैं, धन का लाभ स्वतः होगा। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए समय थोड़ा सा प्रतिकूल रहेगा। प्राइवेट सेक्टर में दिक्कतें बढ़ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर में कुछ स्थितियां गड़बड़ होंगी। गवर्नमेंट सेक्टर बहुत अच्छा समय है, दिक्कतें परेशानियां हर तरह से दूर हो जाएंगी। मानसिक रूप से मजबूती रहेगी। आज प्रमोशन के चांसेज हैं। दाम्पत्य जीवन, पत्नी किसी बात को लेकर के वायलेंट हो सकती है। पति पत्नी के बीच तालमेल गड़बड़ रहेगा। आज मेष वालों के दाम्पत्य जीवन में कलह कलेश की अधिकता रहेगी। गवर्नमेंट सेक्टर वाले मैरिड लाइफ ज़्यादा संभालें। आपका सूर्य थोड़ा सा झंझावात पैदा करेगा।
दिनांक 18 अगस्त दिन रविवार, लव लाइफ बहुत स्मूथ रहेगा। लव लाइफ में किसी तरह की परेशानी नहीं आएगी। शादी की बात भी कर सकते हैं। मानसिक मजबूती मिलेगी। विशेष स्वास्थ्य के लिए आपको सावधान रहना होगा। पेट की दिक्कत, लीवर की समस्या हो सकती है। उपाय के तौर पर आज के दिन भगवान श्री गणेश के बारह नाम का जाप करके सुकुमस्य एकदंतस्य कपिलो गज कर्णक है, ऐसे करके बारह नाम जाप करके और फिर दिन का अपना आरंभ करिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज मेष वालों को उधार देने से बचना होगा। सफेद रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। वृषभ, थोड़े से बाधाओं के साथ शिक्षा में लाभ के संकेत। व्यापार बहुत अच्छा चलेगा, समस्याओं से बाहर निकलेंगे। बिजनेस में कोई बड़ी उपलब्धि आपके साथ जुड़ी रहेगी। प्राइवेट सेक्टर थोड़ा सा टफ सिचुएशन है। प्राइवेट सेक्टर वालों को सावधान रहने की आवश्यकता है। कुछ समस्याएं बहुत गंभीर हो सकती हैं। गवर्नमेंट सेक्टर लाभ के अवसर मिलेंगे, प्रमोशन के चांसेस रहेंगे। दाम्पत्य जीवन में लाभ की स्थिति रहेगी, पति पत्नी संबंध सुधरेंगे। आज बड़ों का हस्तक्षेप बहुत आनंद देगा। खास बात लव लाइफ, मेष राशि 18 अगस्त, थोड़ी सी समस्या परिजनों की तरफ से, लड़की वालों की तरफ से उठेगा। शादी की चर्चा टाल दीजिएगा, आज दिक्कतें बढ़ जाएंगी। स्वास्थ्य के मामले में शुगर आज थोड़ा सा बढ़ेगा। उपाय क्या करना है? वृषभ राशि वालों को आज किसी जरूरतमंद को कुछ धन दो चार दस रुपए दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज वृषभ राशि वालों को? किसी काम में जल्दीबाजी नहीं करनी है। ब्राउन रंग शुभ है, तिरसठ प्रतिशत का भाग्य है, ब्राउन रंग है। भूरा। मिथुन राशि, लाभ के अवसर, इंटरव्यू में सफलता, टीचर्स की प्रसन्नता, धन की प्राप्ति, यह है विद्यार्थी जीवन आज का मिथुन वालों का। बिजनेस लाइफ कैसी रहेगी? व्यापार में आज जंप करने का संकेत दिखाई देगा। कहीं से अधिक धन की प्राप्ति होगी। कुछ विशेष संयोग अपने आप बनेंगे, नई परिस्थितियां गढ़ जाएंगी। मिथुन राशि, प्राइवेट सेक्टर, आज प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए नौकरी में कुछ बाधाएं हैं, नौकरी में समस्याएं हैं, नौकरी आज बाधित है, रुकावट है। गवर्नमेंट सेक्टर में प्रमोशन है आज, मनचाहे स्थानांतरण के संकेत हैं, बॉस प्रसन्न रहेंगे। आज चैलेंजिंग थोड़ा सा काम लगेगा आपको। दाम्पत्य जीवन सुचारू ढंग से चलेगा। आज उपहार का आदान प्रदान हो सकता है। दाम्पत्य जीवन में कुछ उठापटक दोपहर के बाद किसी अन्य की वजह से संभव है।
लव लाइफ बम बम स्थिति है, कहीं से कोई समस्या मेजर नहीं रहेगी, समस्याओं से बाहर निकलेंगे, स्थितियां बहुत अनुकूल रहेंगी। दिनांक 18 अगस्त मिथुन राशि, क्या परिस्थिति आएगी इस पर ध्यान देने की आवश्यकता है। कुछ चीजें आपको थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा। स्वास्थ्य, आंख, पेट, रीढ़ की हड्डी की दिक्कत है आज। उपाय क्या करना है? दवाओं का समय से सेवन करना है और किसी जरूरतमंद को जल का दान करिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज मिथुन राशि वालों को अपने राज नहीं बताने हैं। बादामी रंग शुभ है, छप्पन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कर्क राशि, समय अनुकूलता के दस्तक दे रहा है, लाभ के अवसर मिलेंगे, मानसिक प्रसन्नता में रहेगी, खूब मन लगाकर पढ़ेंगे, टीचर्स भी प्रसन्न रहेंगे। बिजनेस आज थोड़ा प्रभावित होगा, बिजनेस में कुछ घाटे की संभावनाएं बन रही हैं, बिजनेस में स्थितियां थोड़ी सी प्रतिकूल रहेंगी, व्यापार को संभाल करके लेके चलना पड़ेगा। स्वास्थ्य के मामले में थोड़ी सी दिक्कत होने से प्राइवेट सेक्टर वाले आज अपना हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाएंगे। बॉस किसी बात को लेकर के परेशान कर सकता है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों को आज वाहन सुख और जमीन जायदाद का लाभ मिलेगा। संतान के दायित्व की पूर्ति होगी। सरकारी यात्रा पर भेजे जा सकते हैं। आज दाम्पत्य जीवन प्रभावित होगा। पति पत्नी आज बिछड़ने के संकेत लेकर के आए हैं। थोड़ा सा अपने मन पर ध्यान देने की आवश्यकता है। सावधान रहिएगा। कर्क राशि, उपाय क्या करना है? लव लाइफ जानिए। लव लाइफ की स्थिति थोड़ी सी टफ रहेगी। लव लाइफ बहुत अच्छी नहीं है, कुछ दिक्कतें लव लाइफ में दिखाई दे रही हैं जिनको लेकर के आप पेशेंस रखिएगा। कर्क राशि, स्वास्थ्य की स्थिति आज हड्डियों की दिक्कत है, पैंक्रियाज किडनी की प्रॉब्लम हो सकती है। आज कर्क राशि वालों को उपाय के तौर पर हल्दी का दान शुभ होगा। किसी भी जरूरतमंद को दे सकते हैं आप, चाहे साबुत चाहे पिसी। क्या नहीं करना है कर्क वालों को? आज ब्लैक कलर बिल्कुल नहीं पहनना है। बैंगनी रंग शुभ है, साठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। सिंह राशि, दहाड़ेंगे आज, पढ़ाई में बहुत मजबूती रहेगी, खूब मन लगा करके पढ़ाई करेंगे। कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स अगर आज कुछ होंगे तो आप क्वालिफाई कर रहे हैं। व्यापार अच्छा चलेगा। सिंह राशि अट्ठारह अगस्त रविवार, बिजनेस में हो रहे घाटे की भरपाई होगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय बहुत अनुकूल रहेगा। सिंह राशि, प्राइवेट सेक्टर, नौकरी में प्रमोशन के चांसेस हैं। नौकरी में बाधाओं से बाहर निकलेंगे। हर प्रकार की नौकरी आज मजबूती दिलाएगी। नौकरी में कुछ समस्याएं होंगी तो वो दूर हो जाएंगी। सिंह राशि, दाम्पत्य जीवन सुचारू ढंग से चलेगा। आज पत्नी के स्वास्थ्य पर चला रहा खर्च कम होगा। आज पति पत्नी एक दूसरे के लिए बहुत सांकेतिक रूप से प्रसन्न रहेंगे। सिंह राशि, आज का दिन लाभ का दिन है। लव लाइफ में भी आज लाभ होने जा रहा है। स्थितियां बहुत अनुकूल रहेंगी। शादी आज तय हो जाएगी। सिंह राशि वालों को बहुत पॉजिटिव वाइब्स मिलेंगी आज। परिजनों का साथ रहेगा। दिन चूकिएगा मत। लव कपल्स स्पेशली। दिनांक 18 अगस्त दिन रविवार, सिंह राशि, स्वास्थ्य, एड़ियों में समस्या आज होगी। आज स्लिप डिस्क की प्रॉब्लम हो सकती है। आज कुछ सोल्जर्स में पेन और कुछ थके थके से लगेंगे। क्या उपाय करना चाहिए आपको आज? आज सिंह राशि वालों को गौ माता को हरा चारा प्रणाम करके दीजिएगा। क्या नहीं करना आज? आज का दिन अपनी बात इधर की उधर मत करिएगा। गुलाबी रंग शुभ है, चौवन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। कन्या राशि, दिनांक 18 अगस्त दिन रविवार, शिक्षा, मन लगा करके पढ़ने का आनंद ही कुछ और मिलेगा। आज चैतन्यता बनी रहेगी। आज कन्या राशि वालों के शिक्षा क्षेत्र में बड़े जंप की संभावनाएं बन रही हैं। बाहर जाकर कहीं पढ़ाई के लिए आप कदम बढ़ा सकते हैं। व्यापार अच्छा चलेगा। व्यापारिक घाटे की आज भरपाई हो जाएगी। बिजनेस में कुछ बहुत बड़ी समस्या आज दूर हो जाएगी। प्राइवेट सेक्टर वालों के लिए लाभ के अवसर मिलेंगे। नई नौकरी की संभावनाएं बन रही हैं। आज रुके धन की प्राप्ति होगी। थोड़ा मन को कंट्रोल रखिएगा। गवर्नमेंट सेक्टर प्रमोशन है आज। रुकावटों से बाहर निकलेंगे। परिस्थितियां बहुत अनुकूल रहेंगी। स्थिति आज सांकेतिक रूप से अच्छी है। गवर्नमेंट सेक्टर वालों को आज जमीन की अभिलाभ की संभावनाएं बन रही हैं। नेक्स्ट, दाम्पत्य जीवन, कन्या राशि 18 अगस्त नहीं है ठीक। कन्या राशि की महिलाएं आज थोड़ा सा बैड रोल प्ले कर सकती हैं। तो ऐसे पति जो आज कन्या की पत्नी के पति हैं, मतलब बीवी की राशि कन्या है, उन्हें आज सतर्क और सावधान रहना होगा। लव लाइफ बहुत स्मूथ रहेगा। शादी की बात फाइनल होगी, जरूर कदम बढ़ाइएगा। आज नया रिश्ता आ सकता है। कन्या राशि, स्वास्थ्य, न्यूरो प्रॉब्लम कुछ हो सकती है आज। पेट की दिक्कत भी रहेगी। उपाय क्या करना है? आज के दिन स्ट्रीट डॉग को कुछ बिस्किट, ब्रेड आदि खाने की चीज दीजिएगा। क्या नहीं करना है कन्या राशि वालों को आज? उधार किसी को नहीं देना है। हरा रंग शुभ है। सड़सठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। तुला, तुला राशि वालों के लिए 18 अगस्त कैसा बीतने जा रहा है, पढ़ाई के मामले में बताते हैं। विद्यार्थियों को आज आनंद आएगा। शिक्षा क्षेत्र में एक नया लेवल टच करेंगे। किसी भी प्रकार की जो बाधाएं थी वो आज दूर हो जाएंगी। बिजनेस, तुला राशि 18 अगस्त, लाभ के अवसर मिलेंगे। व्यापारिक यात्रा की आज संभावनाएं बन रही हैं। 20-25% जंप होगा। अकस्मात धन की प्राप्ति भी है आज। प्राइवेट सेक्टर, नौकरी में चेंज भी मत सोचिएगा, बाधाएं आ सकती हैं। नौकरी में कुछ स्थितियां गड़बड़ हो जाएंगी, उन पर आपको ध्यान देना होगा। आज नई नौकरी की संभावना भी बन रही है, ये भी है आज खुशखबरी। प्राइवेट सेक्टर के बाद गवर्नमेंट सेक्टर, यहाँ पर मामला बॉस के हाथ में रहेगा। अधीनस्थ अधिकारी से आज कुछ मनमुटाव हो सकता है। कार्य क्षेत्र में कुछ लापरवाही आपकी उजागर हो सकती है। वाहन चेंज की संभावना है। दाम्पत्य जीवन सुचारू ढंग से चलेगा, समस्याएं नहीं आएंगी। पति पत्नी एक गाड़ी के पहिए की तरह मैरिड लाइफ को आगे लेके जाएंगे। कुछ गलतफहमियां आज दूर हो जाएंगी। तुला राशि, बिजनेस मैन जो है मैरिड लाइफ को संभालें आज। व्यापारी तुला वाले, 18 अगस्त दाम्पत्य जीवन उनका सब अच्छा कर सकते हैं, बशर्ते एक उपाय करिएगा, बताएंगे। लव लाइफ स्थिति थोड़ी सी टफ आएगी आज। जो प्रेमिका के सहयोग पक्ष वाले रहेंगे उनसे थोड़ा सा मनमुटाव हो सकता है। उपाय के तौर पर आज किसी जरूरतमंद को चीनी दे दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज, अपने मन से किसी का दिल मत दुखा दीजिएगा। नारंगी रंग शुभ है, 60% का भाग्य आपके साथ है। वृश्चिक, कुछ कार्य क्षेत्र से रुकावटों के कारण आज शिक्षा क्षेत्र प्रभावित होगा। पढ़ाई में बिल्कुल भी मन नहीं लगेगा। शिक्षा में कुछ बाधाएं मेजर दिखाई दे सकती हैं। शिक्षा आपकी आज प्रभावित रहेगी। शिक्षा में किसी तरह की समस्या अचानक से आ सकती है। व्यापार, व्यापार आज अच्छा चलेगा। वृश्चिक वालों का परेशानी नहीं रहेगी बिजनेस में, बल्कि कुछ निवेश भी किया जा सकता है। व्यापारिक दृष्टिकोण से हर प्रकार के घाटे की भरपाई आज संभव है। वृश्चिक राशि, आज लेने के देने भी पड़ सकते हैं, इस पर आपको बहुत ध्यान देना होगा। जल्दीबाजी मत करिएगा किसी भी बड़े क्षेत्र में, कुछ मानसिक परेशानी अचानक से परेशान कर सकती है।
बहुत सावधानी के साथ कदम बढ़ाइएगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए क्या आपको विशेष करना है ये भी हम बता देते हैं उपाय पहले, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर आपके लिए तो प्रमोशन के चांसेस आज खुल जाएंगे। आज बॉस बहुत प्रसन्न रहेंगे। आज धन की वृद्धि के संकेत संकेत भी मिल रहे हैं। जमीन में निवेश किया जा सकता है। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा, पति पत्नी के बीच तालमेल सेट रहेगा। कुछ समस्याएं थीं वो आज दूर हो जाएंगी। लव लाइफ में प्रभाव पड़ सकता है, लव लाइफ में स्थिति कुछ गड़बड़ हो सकती है आज। यहाँ पर आपको सावधान रहने की आवश्यकता है। यद्यपि मंगल मित्र राशि में है तो शाम आते आते सब अच्छा हो जाएगा, लव लाइफ भी हेल्दी रहेगा और आपके सहयोगी राशि मेष का भी कुछ ऐसा ही हाल रहेगा। स्वास्थ्य के मामले में आज आँख की दिक्कत हो सकती है, कुछ गर्दन में प्रॉब्लम, बैक की प्रॉब्लम तो शुरू है समझिए। उपाय के तौर पर आज के दिन चने की दाल का दान महाशुभ होगा, कहीं मंदिर में भी दे सकते हैं, जरूरतमंद को दीजिए। क्या नहीं करना है आज वृश्चिक राशि वालों को दोपहिया वाहन से लंबी यात्रा नहीं करना है। पीला रंग शुभ है, छाछठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। धनु राशि, कुछ बाधाएं अकस्मात आएंगी आज। स्वास्थ्य भी प्रभावित रहेगा, बहुत कम लगेगा मन पढ़ने में। आज शिक्षा प्रभावित होगी, बिजनेस अच्छा चलेगा। व्यापारिक रूप से आज कोई दिक्कत नहीं आएगी। बिजनेस में कुछ समस्याएं थी वो आज दूर हो जाएंगी, मजबूती बल्कि बढ़ेगी व्यापार में। बाहर विदेश से भी कुछ प्रयास करेंगे तो सफलता जरूर चूमेगी कदम। प्राइवेट सेक्टर, धनुराशि 18 अगस्त, यहां पर नौकरी में परिवर्तन अभी मत सोचिएगा। नौकरी में कुछ समस्याएं बहुत मेजर हैं, वो समस्याएं आपके लिए परेशानी का सबब बन सकती हैं। आज प्राइवेट सेक्टर में बाधा अचानक किसी मित्र से पैदा होगा, कलीग्स के द्वारा। गवर्नमेंट सेक्टर अच्छा रहेगा, गवर्नमेंट सेक्टर में धन का लाभ होगा आज। कहीं जमीन वगैरह में निवेश के लिए भी विचार कर सकते हैं। संतान के विवाह की संभावना आज गवर्नमेंट सेक्टर वाले एम्प्लॉयज़ के संतान के विवाह की संभावना बहुत प्रबल है। दिनांक 18 अगस्त दिन रविवार, धनु राशि, दाम्पत्य जीवन आपके लिए कुछ मुश्किलें पैदा हो सकती हैं, मानसिक दिक्कत रहेगी। इस चीज को लेकर के बहुत सावधान रहने की आवश्यकता है। कुछ मेजर प्रॉब्लम हो सकती है, सोच समझ करके निर्णय लेना होगा जो आपके लिए अच्छा रहे।
लव लाइफ ब्रेकअप होगा आज, अवॉइड करिएगा आज टच में रहना, शादी की बात टाल दीजिएगा। धनुराशि, उपाय क्या करना है बताएंगे, स्वास्थ्य जानिए ना। आज हार्ट की प्रॉब्लम, ब्लड प्रेशर आज थोड़ा ऊपर रहेगा, दवाओं का समय से सेवन और आज नमक कम खाइएगा, ध्यान दीजिएगा। और लो हो तो डॉक्टर की सलाह। क्या उपाय करना चाहिए आज? आज ब्लैक कलर जरूर पहनिएगा। क्या नहीं करना आज? रेड अवॉइड करना है। काला रंग शुभ है, 50% का भाग्य आपके साथ है। मकर, आर्थिक मजबूती से शिक्षा क्षेत्र में दबाव और दबदबा बढ़ेगा, बिजनेस बहुत अच्छा चलेगा। व्यापार में हो रहा घाटा आज रुक सकता है, आज कोई निवेश कर सकता है। मकर राशि 18 अगस्त प्राइवेट सेक्टर, लाभ के नए अवसर मिलेंगे। आज धन का लाभ भी हो रहा है, आर्थिक रूप से आज मजबूती आएगी, रुके धन की प्राप्ति होगी। गवर्नमेंट सेक्टर, प्रमोशन के चांसेज हैं, बॉस की प्रसन्नता आज मिल जाएगी, मीठा खाने को मिलेगा, कहीं टहलने घूमने भी जा सकते हैं। दाम्पत्य जीवन में सुचारू ढंग से बयार बह रही है, पत्नी समर्पण का भाव दिखा रही है, पति गदगदाए जा रहे हैं, दोनों का तालमेल बहुत सुरम्य रहेगा। लव लाइफ, धड़कनें थोड़ी सी थमेंगी आज, किसी बात को लेकर के कुछ मनमुटाव बढ़ सकता है। दोपहर साढ़े बारह, बारह चालीस के बाद अवॉइड करें अगर एक दूसरे को तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। कल सवेरा अच्छा जाएगा, आज को अच्छा करने की कोशिश करिएगा। स्वास्थ्य, शुगर लेवल थोड़ा सा बढ़ेगा आज। उपाय क्या करना है? किसी ज़रूरतमंद को कुछ फल का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना आज? मनमानी नहीं करना है। मटमैला रंग शुभ है, 57% का भाग्य आपके साथ है। कुंभ राशि, मानसिक मजबूती के कारण पढ़ाई में जबरदस्त मन लगेगा, पढ़ाई बहुत अच्छी चलेगी। बहुत रुकावटें झेल रहे थे तो आज शांति से आगे बढ़ जाइएगा। कुंभ राशि, क्या खास आपके लिए सोचना पड़ेगा वो भी जान लीजिए आप। अगर आपकी राशि कुंभ है तो समय अनुकूल रहेगा, लाभ के अवसर बढ़ेंगे, हर प्रकार से धन का भी लाभ दिखाई दे रहा है। कुंभ राशि वालों के लिए मानसिक मजबूती भी मिलेगी, हर प्रकार की शुभता आपके कदम चूमेगी। बिजनेस की स्थिति भी कमोबेश ऐसे रहेगी, लेकिन प्राइवेट सेक्टर वालों को समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। आज प्राइवेट सेक्टर में नौकरी पर आंच आ सकती है, कुछ आपकी चोरी भी पकड़ी जा सकती है, सावधान रहिएगा। कुंभ राशि, गवर्नमेंट सेक्टर, नए वाहन की प्राप्ति के संकेत हैं आज। बॉस प्रसन्न रहेंगे, नई जिम्मेदारियों से नवाजे जा सकते हैं। धन की स्थिति बहुत अच्छी रहेगी। कुंभ राशि, गवर्नमेंट सेक्टर मजबूती है, प्रमोशन है। आज दाम्पत्य जीवन प्रभावित है। दाम्पत्य जीवन में कुछ टफ सिचुएशन आ सकता है। लव लाइफ फिर भी ठीक ठीक रहेगा। शादी की बात कर सकते हैं आज। क्या उपाय करना है आपको? आज कुंभ राशि वालों को पेट, पीठ, डाइजेशन, गैस, थायराइड 45 प्लस महिलाओं को उपाय के तौर पर आज शिवलिंग पर सफेद पुष्प अर्पित कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आज? आज लाल रंग एकदम अवॉइड करिएगा, नहीं पहनना है। सफेद रंग की शुभता है। चौवन प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। मीन राशि, किसी कार्य में कुछ रुकावटें परेशान करेंगी। आर्थिक स्थिति थोड़ी सी प्रभावित रहेगी। पढ़ाई में मन कम लगेगा। पारिवारिक दिक्कतों से कुछ मन विचलित रहेगा। बिजनेस अच्छा चलेगा। खासतौर पे ब्यूटी और पार्लर वगैरह से जुड़ी महिलाओं को आज विशेष लाभ होगा। मीन राशि, प्राइवेट सेक्टर वालों को नई नौकरी की संभावनाएं भी तलाशनी पड़ेगी। अब जहां कर रहे हैं काम वहां पर मानसिक वेदना रहेगी। मीन राशि क्या उपाय करना चाहिए बताएंगे, लेकिन स्वास्थ्य जान लीजिएगा पहले। अभी तो और भी चीज़ें हैं। <laughs> गवर्नमेंट सेक्टर वालों को बहुत अच्छा प्रभाव मिलेगा। नई नौकरी की संभावनाएं भी बन रही, बहुत प्रसन्न रहेंगे आज। जमीन जायदाद में निवेश कर सकते हैं। प्राइवेट सेक्टर भी लाभ के ही अवसर रहेंगे। स्वास्थ्य के मामले में आँख की दिक्कत हो सकती है। दाम्पत्य जीवन में पत्नी आज वायलेंट हो सकती है। पत्नी के साथ कुछ मनमुटाव हो सकता है। लंबी यात्रा अवॉइड करिएगा पत्नी के साथ। मीन राशि, हर प्रकार से कुछ विशेष लाभ के अवसर भी रहेंगे, ये आपको देखना पड़ेगा। मीन राशि, लव लाइफ प्रभावित होगा। स्वास्थ्य के लिए आंखों की तकलीफ रहेगी आज। आज ज्वाइंट्स पेन भी हो सकता है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, सावधानी बरतिएगा अपने हर प्रकार से स्वास्थ्य आदि को लेकर के। उपाय के तौर पर आज का दिन मौसमी फल का दान बताता है। क्या नहीं करना है आज, दवाओं से लापरवाही नहीं करनी है। आसमानी रंग शुभ है। उनसठ प्रतिशत का भाग्य आपके साथ है। चलिए बढ़ते हैं आगे, जानते हैं आज का भाग्याक्षर।
मेष ध अक्षर, वृषभ ठ, मिथुन छ अक्षर, कर्क था, सिंह ई अक्षर, कन्या या, तुला स अक्षर, वृश्चिक अ, धनु ट अक्षर, मकर च, कुंभ ख अक्षर, मीन ल। ये आपका अपना शुभ भाग्याक्षर है। इन्हें आप सादे चौकोर कागज पर लाल रंग की इंक से लिख के रख लीजिएगा, लाभ के अवसर रहेंगे। चलते चलते जानते हैं आज की सक्सेस की। एक रुपए का सिक्का सर से वार कर किसी पौधे के नीचे, पीपल का हो तो अच्छा है, रख दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आप लोग हमसे मुलाकात कर सकते हैं, डेट्स आपके सामने चल रहे हैं। धीरे धीरे अब हर शहर जहाँ जहाँ हम लोग मिलते थे, डेट्स नए आपके सामने मिल जाएंगे एक दो दिनों में। फिलहाल के लिए हमें अनुमति दीजिएगा। आज हम बताएंगे आपको ज्योतिष जरा हटके कार्यक्रम में कि कैसे एक योग एक फल देता है कि कोई रिश्ता कानूनी रूप से तोड़ा जाए। ये बड़ी बात है। भावनात्मक रूप से तो टूटते रहते हैं रिश्ते, लेकिन कानून से कहकर तोड़वाना is a big thing and there is a very different angle in this subject. This I will explain at 11 AM ज्योतिष जरा हटके, वेयर लॉजिक स्पीक्स। लेकिन अभी गाजियाबाद में तो मिल ही सकते हैं आप, तो दिल्ली एनसीआर वाले गाजियाबाद मिलने के लिए समय ले लें। दिनेश का नंबर निन्यानवे दस उनतीस अट्ठारह पचास। व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। कुछ लोगों की शिकायतें आजकल आ रही हैं, लेकिन व्हाट्सअप पे रिप्लाई देर सवेर मिल जाएगा। वैसे कोशिश होती है कि सेम डे आपको रिप्लाई दे दिया जाए। 10 से 6 ही फ़ोन किया करें तो बेहतर रहता है। अब रात बिरात करेंगे तो कहाँ से क्या करेगा कोई। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे।